अब बार बार इस बार पर जोर दे रहे हैं कि नॉन आइलेंडर नॉन आइलेंडर सर अंडमान निकोबार दीप समुझ जो है इंडिया का ही एक आंग है भारत का ही एक आंग है तो हर भारतवासी को कहीं पर भी जाकर जौब करने की या कहीं पर भी जाकर अपना भरने के लिए गुजारा करने के लिए जो भी काम करना है करने का परमिशन है तो ऐसे में आपको क्या लगता है सर, क्या आप जो मुद्दे पे लड़ाई लड़ रहे हो, इसमें आपको सफलता मिलेगी, आप एक राजनीतिक दल से जुड़े हुए हो, क्या ये मुद्दा कहीं न कहीं जाकर इलक्षन के समय, राजनीतिक रण में तो डूबनी जाएगा स मुद्धा यही है कि नॉन आइलेंडर्स यह सिफ आटो चेत्र में ही नहीं है कंस्ट्रक्शन चेत्र हो टूरिजम सेक्टर हो कहीं पर भी हो नॉन आइलेंडर्स हावी हो रहे हैं इस पर अब क्या बोलना चाहेंगे तो आज हम मवजूद है अनार कली कम्मुनिटी हॉल में जहां पर आज जॉइंट आटो यूनियन का एक मीटिंग हुआ था जिसमें बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे आटो ट्रेवर ने हिसा लिया और एक बहुत बड़ा हुजूम यहां में देखने को मिला है हम बात करेंगे जॉइंट आटो यूनियन के जो चेर्मेन है उनसे अर्विंद राई शर्मा जी से बात करेंगे कि उनका मुद्द क्या है आकेर सार नमस्कर सर बताइए सर आज किस मुद्दे में यहां पर आपका जो मीटिंग हुआ था सर सर यह जो आईलेंडर्स आटो ड्राइवर्स है जितने जो हमारे अंडरमान निक्तोबार आईलेंड के लोग है उनका यह डिमांड था कि आईलेंडर ही आटो चला और इनका जो डिमांड है एक जायज डिमांड है क्योंकि 2007 में S.T.A. ने डिरेक्टर ट्रांस्पोर्ट ने जो S.T.A. उनके एक अथारिट है उसमें कई सारे पुलिस डिपार्टमेंट के और बाहर के भी लोग आते हैं तो उन्होंने एक कानून बनाया था 2007 में कि आईलेंडर को ही जिनके पास में लोकल सेडिफिकेट है आईलेंडर कार्ड है उनको आटो पर्मिट दिया जाएगा तो उस समय से पर्मिट लागू हो गया मगर अब देखा ये गया है कि आईलेंडर होते भी बाहर के लोग आटो को चलाते है उसको एक धंदा मना दिया गया था क्योंकि देखिए ऑटो जो एक सेक्टर है पहले इ रख दिया गया है ताक में रख दिया गया है कुछ यूनियस मिल करके कुछ यूनियस लीडर मिल करके इसको अपने दो नंबर का धंदा बना करके रखिए जिसके तहट क्या करते हो लोग दूसरे का आईलेंडर काड ले लेते हैं लाइसंस ले लेते हैं आटो पर्मिट पर और वो 500 रुपय में अपना कमाई कर लेते हैं जिसके चलते क्या हो गया जो अंडरमान निक्तुअल एलेंड के पड़े लिखे बिरोजगारी हुआ है जिनके पास में कोई दूसरा काम करने का जरिया नहीं है क्योंकि हमारे पास में कोई इंडस्टी नहीं है कोई दूसरा एक सब्सक्राइब करके एक तीन लाग रुपय में आटो लेकर के चलाते हैं मगर आज क्या हो गया यह बहुत भारी एक जो ग्रूप है नॉन आइलेंडर का आकर के उसमें जुड़ गया है आपको रोकना चाहूंगा सर आप बार बार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि नॉन काप करना के लिए जो भी काम करना है करने का पर्मिशन तो ऐसे में आपको क्या लगता है सर क्या आप जो मुदे पर लड़ाई लड़ रहे हो इसमें आपको सफलता मिलेगी देखिए ये question आपने बहुत खुबसुरत question किया और मैं इसके उपर में आपको explanation के साथ में documentary evidence नहीं मगर एक जो तत्य उतावस के साथ में आपको बोल सकता हूँ एक गंटे का पूरा इसमें debate में इसमें कोई दोराई नहीं है we are proud Indians, हम लोग को गर्भ है कि الدमान ंयक कोबार आइलेंड भारत का एक अंग है देखिए अंड़ान में ये अंड़ान ज़े अधिया जगा है जहांपे ब्रिटिस ने भी राच किया Japanese ने विराज किया, जो हमारे पूरवज है, हम लोगों ने दोनों का डंडा खाया, ये भारत सरकार को कम मालू हुआ कि जपान जब यहां पे आया, हम लोगों के उपर में कितना जाती हुआ, तो एक देखे सेक्टर एक pre-42 है, बाद में सेक्टर्स लाए गिए, और जो लोग जिनके मावाब 50 साल पहले है, 50 में आए, सतावर में भारत अजाद होने के बाद में है, उनका भी योगदान है, क्योंकि अंडामान का डवलप्मेंट में उनका भी, वो भी हमारा परिवार है, समझे तो हमको कोई इसमें इतराज नहीं है, और इसमें कोई शक का बात नहीं है, कि हम लोग भारत का अंग है, कोई भी आ करके नौकरी कर सकते हैं, मगर आप देखोगे, 39 में देखोगे, उनके लिए कानून बना हुआ है, लक्षिदीप में उनके लिए कानून बना हुआ है, और उनके पास में एसमली भी है, वो अपना कानून भी बना सकते है, उनके पास में इंडस्टी भी है मुख भूमी से जुड़े वे हमको तो एक special category government of India को देना चाहिए लेकिन अब तक तो special category अन्नमान को announce नहीं किया गया है तो क्या ये इस चोटे से मुद्दे को लेकर आप भारत सरकार से लड़ने की कोशिश कर रहे हो अगर special category देना है तो बारत सरकार ही देना है तो हम भी चाहते हैं कि आप जो लड़ाय लड़ाय उसमें आपको सफलता मिले लेकिन क्या ये मुम्किन है सर देखे सरकार हमारा सरकार है चाहे किसी भी government को आने दो हमारा सरकार है और भारत सरकार अंडमान निकोबार आइलेंड के बारे में महुत अच्छा से सूचती है हम पहले क्या थे आज क्या थे आज थोड़ा सा समस्य है मैं उस मुद्दे में नहीं जाओंगा हम गवर्मेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंटेशन देंगे उनको बात करेंगे आज तक हम लोग क्यों फेलियर हुए है हमारा जो अंडमान का नित्वित तो है कही न कहीं चूग जाता है उनका होमवक नहीं होगा या उनका रिप्रेजेंटेशन ठीक नहीं होगा गवर्मेंट को कन्विंस नहीं कर पाते हैं देखिए same category आप medilons में देख करके रखे हो उनका special category मिलता है ना लक्षी दिब को मिलता है हमारा category का है हम भी उनसे दूर है हमको आप assembly क्यों नहीं दे रहे हो assembly इस नहीं दे रहे हो कि sensitive जगे है भारत का सुरक्षा सबसे पहले है आप हमको assembly नहीं दे रहे हैं उसका हमको कोई दुख नहीं है हमें चाहिए मगर मिल जाए तो बहुत अच्छा है क्योंकि अफसर आते हैं अफसर हमारे मनमर्जी से चलते नहीं है एक member of parliament है को एक member of parliament बिचारा जाकर कितनी आवाज उठाएगा कोई किसी भी party से बने consular से परदाहने वो कहा आवाज उठाएगे हमार आवाज यहीं रह जाता है तो मगर हमके special category दे तो यहां के बच्चों का है कम से कम नौकरी और रोजगारी तो शिक्यर होगा तो जो हम भारत सरकार को इसका representation देंगे काम करेंगे देखिए यह मुद्दा उठा है islanders auto से मगर हम लोगों ने विचार किया है कि इस मुद्दा को हम लोग दूर तक ले करके जाएगे यह बहुत लंबा लड़ाई जाएगा अब एक राजनितिक दल से जुड़े हुए हो क्या यह मुद्दा कहीं न कहीं जाकर election के समय राजनितिक करण में तो डूबनी जाएगा सरी इसका राजनितिक करण तो नहीं हो जाएगा नहीं में इस मुद्दा के लिए है अगर चाहूं तो मैं कोई भी पार्टी को समर्थन नहीं करूँ देखिए सब राजनितिक पार्टी का एख ही मकसद है कि अन्डबान निकवार तरक्की करना तो मैं यह नहीं बोलता कि मैं बहुत कुछ जादा जानता हूँ हमारा एक view है हमारा vision है आज हम लोग पिछले क्यों पिछे है क्योंकि हमारा जो नित्यत्तो है जो भी party यहां कर रही है उनका vision और view अंड़मान के बारे में clear नहीं है देखिए सबसे पहला तो development को आप हटाईए जब हमारे बच्चे यहां पे सुखी रहेंगे मैंने meeting में भी बोला है कि हम लोग आपको कहीं नहीं बोलेंगे आपका आपका मतदान है आप जाएए अपने रूम में जाएए बैलेट बॉक्स के पास जाएए आपको जहां उट दबाना है दबा देजे इस मन से आपको कोई influence नहीं किया जाएगा कि आप उनको उट दे मेरे लिए मेरा island first nation first देखे हम लोग सुरक्षित हो जाएंगे देखे सबसे बड़ा खत्रा क्या है ना अंडरमान निकोबार island में भारी लोग भी आ रहे है आज हमारे यहां पे अगर हम ठीक तरीके देखे मुझे जहां तक याद आ रहा है एक दो हजार दस पंदरा साल पहले एक प्रोग्राम चला था जी टीवी में उसमें यह बताया गया था कि अंडरमान निकोबार island में पांसो से ज़्यादा अधिक island है हम लोग कई कंट्री से घिरे वे हैं कि कई isolated island है जहां पे population नहीं है वहां पे terrorist camp भी चल सकते है वहां पे कुछ और गती गैर कानू नहीं गती वीदी भी चलते है जैसे आज कल ड्रक्स आ रहा है बहार से ऐसा से ड्रक्स का नाम है जो हम लोग जानते नहीं है कोई बोलता है भैक के आगी है कैसे आगी है मगर वो कैसे आ रहा है वो तो सरकार को देखना है वो चिंता का विशह है मगर जब यहां पे फ्लेक्स आप पॉपलेशन को रोग दिया जाएगा तो सुरक्षा के माध्यम से दे कि हम आज से नहीं हमारे बाब दादा यहां पर ब्रिडिस समय थे यह पूरा बेल्ड था हम लोग एक सिफाई का काम करते थे हमारे जो पूरवज रहे 342 के हम लोग सिफाई का काम करते थे कि यहां पे कोई दूसरा कंट्री दुश्मन यहां पर नहीं उसने दिया हम जब अज़ाद हुए हम लोगों से पूचा गया है हम लोग ने अपने पूरवच से सुना है कि अब किस के साथ जाओगे आपको अज़ाद हींडू 一 कांटरी है पाकिस्तान के साथ जाओगे अरे क्यों हम सब भारत्त थी है हम लोग हिंदुस्तान से लाए गए हैं हम लोग हिंदुस्तान से जाएगे और गर्व से हम लोग तो भारत माता की जाए ब्याहिंद बोलते हैं तो यह हमारे लिए गर्व का बात है कि हम लोग भारत का अभिन अंग है अभिन अंगी रहेंगे मगर हम सरकार से गुजारिश करेंगे कि एक कमिटी आप बनाया पहले भी कमिटी आया सेकर सिंग कमिशन आया था आपका टाइम दिया है और अब आप आप आटो यूनियन से जुड़े हुए हो, मुद्दा यही है कि नॉन आइलेंडर्स यह सिर्फ आटो चेतर में ही नहीं है, कंस्ट्रक्शन चेतर हो, टूरिजम सेक्टर हो, कहीं पर भी हो, नॉन आइलेंडर्स हावी हो रहे हैं, इस पर आप क् BWDP, उन्हीं को और वर्क और दिया जाए, तो कम से का मिनिममम दस साल और बच्चा यहां पर अंडामान में पढ़ा हो, पढ़ लिकर के बाहर निकल गया, उसके पास में कोई वो नहीं है, उनको कॉंट्रक्टर बनाया जाए, मगर उस समय भी एक राजनितिक जो उनका अप पढ़ेगा, क्योंकि देखिए, दिन बदिन अंडामान मतलब हम लोग पीछे जा रहे हैं, बाकित माध्यम में हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं, इंटरनेट का सुवीदा हमको मिल गया, बाकी सुवीदा हमको मिल गया, मगर बताइए हमारे पास जो पानी का प्रॉबल डेरी फ़र्म में वह है, मगर पॉपिलेशन सेंसेस में हमारा ढाई लाग तीन लाग बता रहे हैं, मगर आप मीडिया में हो, आप मुझे बताए हैं, आज पॉपिलेशन क्या होगा, मेरा अंदाजा से नहीं से 7 लग से 10,000 population है हमारे पास में sources नहीं है हमारे पास में जो बिजली का खपत है वो बढ़ता जा रहा है मगर बिजली का उत्पादन है वो कम है हमारे यहाँ पे जो electricity department है आज वहीं का वहीं है regular उसमें superintendent engineer नहीं है मैं तो यह चाहता हूँ आज आपने मौका दिया है कि मैं इसलिए मैं बात रख रहा हूँ कि प्रसाइशन के सामने जाए electricity department अपग्रेड होना चाहिए था है चीफ इंजिनियर उसमें आ जाना चाहिए था PWD में प्रिंसिपल इंजिनियर आ जाना चाहिए था समझे ना तो मुद्धा यही है कि हमारा पास में जो सुविदा है वो कम होते जा रहा है वगर जनसंग के यहां पर बढ़ती जा रही है आप कितना भी कर ले अभी आने वाला साल में देखिए 12-14 दिन हो जाएगा भगवान ना करे अगर बारिष थोड़ा अभी क्या हम लोग क्यों बचे हुए है क्यों हमको एक दिन चोड़के एक दिन पानी मिल रहा है वो उपर वाला बचा लिया बारिष आगिया चोटा-चोटा साइकलोन आ रहा है तुफान आ रहा है दो-तिन दिन बारिष होता है पानी रिजर्व हो जाता है उसको हम चांते तो उसको बढ़ा करके उसका जो डिसील करके उसमें हम लोग पांच मैना का जादा पानी रिजर्व कर सकते मगर प्लाइनिंग नहीं है, एड्मिस्टेशन का प्लाइनिंग नहीं है, और हमारा जो नित्युत है इस बात को नहीं रख पाता है, मतलब किसी भी बात को नजरा राजनीती करना है, हम इसको नाराज करें, अभी समय के आगिया हमको निर्ने लेना पड़ेगा, आपने जैसे किसी को हम आगिला सकते हैं, मगर उट के लिए राजनीती हम अपने लोगों से गद्दारी उनके खिलाफ में काम करना ये कता ही नहीं होगा, बहुत बहुत धनियवाद सर, आपने मुद्दे से हट कर भी कई सारे सवालों का जवाब दिया, बहुत बहुत धनियवाद, हम उ लड़ाई को लड़ रहे हैं, शुरुआत किये हैं, उसमें आपको कामें भी मिले, बहुत बहुत धनियवाद सर.